इंडिन टेलिविजिन के अगर सबसे सफल कॉमिजिन की बात की जाए तो उसमें भारती सिंग को ज़रूर गिना जाएगा भारती सिंग ने इस मुकाम को पाने के लिए बहुत स्ट्रगल किया है बेहत गरीबी से निकल कर भारती सिंग ने अपना करियर बनाया है अब भारती सिंग ने बताया है कि उन्हें किस तरह शुरुवाती दिनों में छेड़ खानी का भी सामना करना पड़ा था एंकर मनिश पॉल की शोव में भारती सिंग ने इस बारे में बात करते हुए बताया कई बार इवेंट के कॉर्डिनेटर बत्तमीजी करते थे ले लोग मेरे पीछे हाथ रगड कर चले जाते थे मुझे पता होता था कि ये गलत है लेकिन तब मैं ये सोचती थी कि ये तो मेरे अंकल जैसे हैं और मेरे साथ गलत नहीं कर सकते हैं शायद मैं गलत थी और वो सही थे अब मुझे पता चलता है कि ये सब बहुत गलत था भारती ने आगे कहा मुझे लगता था कि ये सब ठीक नहीं है मगर मुझे कुछ समझ नहीं थी अब मैं इन सब बातों का विरोध कर सकती हूँ अब मैं ही कह सकती हूँ क्या बात है, क्या देख रहे हो बाहर जाओ मुझे चेंज करना है अब मैं बोल सकती हूँ लेकिन तब मुझे विरोध करने में हिम्मत नहीं थी इस चैट शो के दौरान भारती ने अपने बच्पन की स्ट्रगल के बारे में भी बताया उन्होंने कहा बारती जिस समय की बात बता रही थी उस समय उनकी मा की उम्र केवल 24 साल थी बतादे कि टीवी रियाल्टी शो लाफ्टर चैलेंग से अपनी करियर की शुरुवात करने वाली भारती सिंग ने दकपल शर्मा शो और कई टीवी रियाल्टी शो के जरी अपनी पहचान बनाई है बारती सिंग ने 2017 में स्क्रिप राइटर और टीवी प्रेड्यूसर हर्श लंबाजिया से शादी की थी इस ख़बर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें करेंगा करेंगा